है एफ्रिवान जो आज का हमारा टॉपिक है इस वीडियो का है कि हाउ टू स्कोर मोर मार्क्स इन बाइलाजी बैसे लिए कोशन आता है कि बाइलाजी जो इतना एफेक्टिव सब्जेक्ट है और इतने हाइस नंबर आफ कोशन जिसमें पूछे जाते हैं हाइस वेटेज का है तो उसमें किस तरह से जाता से जादा माक्स लेका आए जाएजाएं तो बइससर कोशन जो जो जादा कि हम लोग कर तो लेंगे बाइलोजी बहुत एजी है बड़ शिरुवात कहा से करें वही से अटक जाते हैं किस तरह से स्कोर आगे करना है हमेशना हम लोग उन चाप्टर्स को जादा इंपॉर्टन्स लेते हैं जो कि थोड़े दिफिकल्ट होते हैं लेकिन नंबर ओफ कोशि तो यह आ सकते हैं मैं से कुषिन बड़ ऐसा नहीं है कई बार जो है ऐसा नहीं होता तो बेसिकली आज का हमारा वही टॉपिक है किस तरह से हम मैं जो नीट 2017 के लिए जो लोग प्रिपैर कर रहे हैं तो किस तरह से उनको करना चाहिए प्रिपैर कौन से चाप्टर को पहले क किसकी वेटेश सबसे ज़्यादा है तो उससे आप से हम लोग करेंगे क्योंकि जो कोशन होता है लगो का वही होता है कि यार हम लोग कर तो लेंगे बड़ पढ़ें कैसे कि मतलब कौन से चाप्टर से शिरुआत करूं मतलब कहां से पढ़ाई करूं तो आज का वही टॉप इसकी वेटेश 5% दी गई है मतलब ओवरॉल फिजिक्स और के मिस्ट्री को मिला के 5% दी गई है अगर लोग बात करें तो 100% इसमें से लिया 10% जो है बात क्लासिफिकेशन से आ सकता है प्रिंसिपल अफ इन हेरिटेंस अन वरिएशन जानिक्स जो टर्म है उसमें चाप्ट इसमें कि आपको जो पढ़ना है इसी तरह से पढ़ना है जो जिस तरह से मैं इसमें लिखा हुए है फर्स्ट थरी फो चाप्टर बेसिक्ली सिक्स टाप्टर है हमारे जो में 11th और 12th की अगर हम लोग मिला के देखते है तो तो आपको इस इस वे में पढ़ना है कि बाजिक इसमें प्रिंसिपल उफ इन हरे जो इसे जो बेसिक्ली फर्स्ट जो है यह आपका मनला पहले कावर होना चाहिए आप पहले आपको यह करना है कवर देन उसके बाद हम लोग इन चाप्टर इस की तरफ आएंगे क्योंकि जबसे जादा कोशिंट में से पूचे गए थे इस तरह से जो में इंपॉर्टन चाप्टर स कोन से हैं तो यह आप नोट कर सकते हैं कि बॉडी फ्लूइट्स अंसर्क्लेशन में से त्री चाप्टर स्कूशन कूछ जा सकते हैं चाप्त नमबर 18 ऑफ क्लास 11 मेंने साथ में लिखा हुए क्या वो किस तरह से पढ़ना है नमबर 18 इन कि नमबर 18 में से खता हैं यह तरह सकते हैं सिर्च यह इंपॉर्टन आप दिरे अराम से कर सकते हैं अपना टागेट बना लोकि तो उन में से 17 आपके एक महिने में मार्श तर खदम हो जाने चाहिए और एप्रिल 15 दग बेसिकली कोर्स आपका खदम होना जाहिए तब भी जो है 7th में को एक्जाम अच्छी दरह से हो पाएगा ओके अगे फिर यह है यह आप नोट कर सकते है 23 जो यह दिया हुए topic इसमें से नमबर टू नम तो कोशन आ सकते हैं और चाप्र नमबर 13 ऑफ क्लास 12 है अभी हम लोगों ने जो वीडियो जो मैंने बनाई थी उसमें फोटो संथेसिस करवा है था जिसमें से सिर्फ दो मतब कोशन पूछे जाएंगे और बायमोलिक्यूस की बात करने तो बायमोलि पूछेज़ा यही है कि मैं जो वीडियो से आगे बनाऊंगी वो मैक्सिमम वेटेज के जो टॉपिक्स है जिसमें मैक्सिमम नमबर आफ कोशन पूछे जाएंगे आप इनी इतमें सबसे आफ्वाले टॉपिक्स उनको पहले कवर करोंगी तो से आपको भी असानी हो कि जो आपके concept हो वह सब जावा clear हो यह नहीं कि अगर जिसे reproductive health है वह उसमें से एक नंबर का कोशिन आ रहा है तो विकेंज है कि यार एक नंबर का ही तो है अगर छोड़ देंगे तो कुछ नहीं एक नंबर का जो कोशिन है वह भी 4 marks लेता है और अगर negative marking है negative marking है तो minus one that means कि जो correct किया गए उसमें से one minus हो जाएगा तो हर एक topic को बहुत अच्छी तरह से करना है कि 360 के 360 आप गेंड कर सकें तो अब ही के लिए इतना है अब जो next जो वीडियो होगी वो biological classification की मैं upload करने की कोशिश करूंगी कि आपको उसमें से कोई problem ना आए और फिर भी इ कारिश है you can contact to youtube comments and on my google plus community and you can share the sorry share you can follow on my facebook page as well so if you have any if you have any queries you can comment below and till then thank you so much and study hard be positive okay to see you soon thank you so much